विधानसभा चुनाव के दौरान किसी प्रकार से विघ्न बाधा उपस्थित न हो पाए। इस इरादे से प्रशासन के द्वारा 16 और 17 नवंबर को सभी देसी विदेशी शराब दुकान बंद रखने के निर्देश दिए गए हैं। चुनाव प्रचार की समय सीमा समाप्त होने के साथ ही शराब दुकानों को सील कर दिया गया। आलम यह रहा कि घड़ी की सुई पाँच बजे पर आने से कई घंटे पहले शराब दुकानों में शौकीन लोगों की भीड़ लगी रही। अति उत्साह में कई लोग अपने गले से राजनीतिक दल के गमछे निकालना भी भूल गए। कई खास मौके पर शराब की दुकान काफ़ी समय के लिए बंद कर दी जाती है, ताकि इस वजह से अप्रिय स्थिति निर्मित न हो और जन सामान्य को परेशानियों से जूझना न पड़े। चुनाव भी ऐसा ही मौका होता है, जिसमें अलग अलग कारणों से शराब दुकानों को बंद कर दिया जाता है। कोरबा ज़िले में विधानसभा चुनाव दूसरे चरण में होने हैं और 17 नवंबर को इसके लिए मतदान होना है। 36 घंटे पहले चुनाव प्रचार समाप्त होने के साथ ही शराब दुकानों को प्रशासन के अधिकारियों ने सील कर दिया। 16 और 17 नवंबर को यह दुकान बंद रहेगी। निश्चित रूप से इस तरह की व्यवस्था से उन लोगों को बहुत परेशानी हो सकती है, जिनके लिए शराब ज़रूरी होती है। शायद यही कारण था कि चुनाव प्रचार के अंतिम दिवस पर शराब दुकान ग्राहकों से काफ़ी गुलजार रही। हर कहीं दुकानों के आगे न केवल रौनक थी, बल्कि एक अजीब तरह का आकर्षण भी था। कोई यहाँ बेहद सामान्य ढंग से आता हुआ नज़र आया तो बहुत लोग ऐसे भी थे जो अपना चेहरा छुपाए हुए थे। यही नहीं, मौका हाथ से ना जा पाए, इस इरादे को ध्यान में रखने वाले लोग इस दौरान यह भी भूल गए थे कि, कि उनके गले में किसी राजनीतिक दल का पट्टा भी मौजूद है। जल्दबाजी के चक्कर में इस प्रकार के सामानों को लोग नहीं निकाल सके और वह दूसरों की नज़र में आ गए। चुनावी सीज़न में जिस प्रकार के छल प्रपंच और तौर तरीके अपनाए जाते हैं, उसे लेकर कोरबा क्षेत्र में यह चर्चा आम हो गई है कि मैदान पर काम करने वाले और अपने लिए माहौल बनाने वाले मेहनतकश लेकिन अस्थायी पेड एम्प्लॉयज़ को तनाव मुक्त करने के लिए यह सब करना ज़रूरी है। जानकारी के मुताबिक शराब दुकानों के अंतिम कार्य दिवस से बहुत पहले ही शौकीन लोगों के द्वारा अपनी ज़रूरत का स्टॉक किया जा चुका है। याद रहे, पिछले वर्ष होली के सीज़न में एक ही दिन में पौने पाँच करोड़ रुपए की शराब की बिक्री का रिकॉर्ड कोरबा ज़िले में बना था। कोरबा से पवन तिवारी की रिपोर्ट।